Studia IQ में आपका स्वागत है Ulysses जो कविता है वो Lord Alfred Tennyson द्वारा लिखी गई है सबसे पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए है Lord Alfred Tennyson एक Poet Laureate थे William Wordsworth के डेथ के बाद 1850 में ये Poet Laureate न्युक्त कर दिये गए थे Robert Browning और Lord Alfred Tennyson ये दोनों महानकवी है Victorian period के यहाँ पर Ulysses के संदर्ब में हमें याद रखना है कि 1833 के अंतरगत ये Poem लिखी गई थी और 1842 में ये Poem पब्लिश होई थी अब क्यों ये महत्वपून है? इसके दो कारण है सबसे पहला important reason ये है कि Lord Alfred Tennyson के बहुत ही important friend उनके सहपाथी, उनके दोस्त Henry Hallam की मृत्यू हो गई थी और इसलिए वो इस Poem में दर्शाना चाह रहे थे कि उनकी friend के मृत्यू के बावजूद भी वो life में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे है और दूसरे चीज क्योंकि ये Greek literature से inspired है ये Greek literature के important character Odysseus जिसको जिनको हम Roman literature में Ulysses के नाम से जानते हैं उनके उपर बनी है Victorian era 1837 से लेके 1901 तक था जहांपर Queen Victoria ने rule किया था और उसे के ही समय में उनी के ही कारेकाल में ये कविता लिखी गई थी Ulysses, अब Ulysses कौन है Ulysses हमारे Trojan hero है Trojan war जो कि 10 साल का war था between Greece and Troy, ये दो जो लोग थे जो लड़ रहे थे और इन दोनों के बीच में जो 10 साल का war हुआ था उसे हम Trojan war कहते है और यहां पर एक Greek hero जो बहुत ही famous हो गए थे वो थे Odysseus Odysseus जो है इनको हम Roman mythology में जैसा हम लोगों ने कुछ तेर पहले देखा उन्हें हम Ulysses कहते हैं अब Ulysses यहां पर हमें याद रखना है कि Odysseus 10 साल तक तो Trojan war लड़ते रहे और उसके बाद 10 साल के लिए उनको घर वापसी के लिए काफी सारे adventures पेस करने पड़े और यह Homer की book Odysseus में अच्छी तरह से दरशाया गया है तो 10 साल Trojan war के रहे और 10 साल उनको लग गए घर वापस पहुचने में यह poem तब लिखी गई है जब वो अपने घर वापस आ गए है एथिका में एथिका में उन्होंने प्रवेश कर लिया है और उनकी wife Penelope जिनको काफी virtuous wife माना जाता है वो उनका इंतजार करें लगबग 20 सालों से और उनका son Telemachus बड़ा हो गया है अब इस poem के बारे में जो आपको एक चीज याद रखनी है वो है इसका form ये blank verse में लिखा गया है और ये dramatic monologue के form में है dramatic monologue का क्या अर्थ होता है dramatic monologue के अंदर जो एक शब दा रहा है monologue, dialogue, दो लोगों के बीच में बातचीत, monologue, mono means one एक ही व्यक्ति जब कुछी चीज बोल रहा है लेकिन in the presence of silent listeners listeners present है सुनने वाले लोग present है लेकिन वो चुप रह रहे है और जो एक person है, एक व्यक्ति है वही बोल रहा है और अपने आपकी personality के बारे में और चीज़ें आपको बता रहा है Victorian age में Robert Browning एक बहुती प्रसिध्य, dramatic monologue के कवीब बन गये थे लेकिन Tennyson की Ulysses is also considered to be a masterpiece T.S. Eliot जो की modern age में आते हैं जिनोंने wasteland लिखा है उन्होंने अपने essay में भी लिखा था कि Ulysses is a perfect poem 1929 में T.S. Eliot ने लिखा था Ulysses is a perfect poem ये dramatic monologue है जहां पर Ulysses अपने बारे में ही बता रहे हैं वो चाहते नहीं है बताना लेकिन वो बात करी जा रहे हैं अपने mariners के साथ अब यहां पर हम starting देखते हैं poem का आप यहां पर poetry को देख सकते हैं part 1 में It little profits that an ideal king by the still hearth among these barren crags matched with an aged wife I meet and dole unequal laws onto a savage race that hoard and sleep and fed and know not me यहां पर यह opening lines बहुत important है तो जैसा हम लोगों नहीं कहा कि Ulysses अब 10 साल Trojan War लड़के 10 साल का adventure करके 20 साल के उपरांथ अपने home town Ethica वापस आ रहे हैं वो बहुत जादा bored हो चुके हैं बहुत जादा dissatisfied है उन्हें बहुत जादा discontentment है और वो यह जो public administration के कार्या है जैसा कि आप इस line में देख सकते हैं matched with an aged wife aged wife यहां पर Penelope की बात हो रही है it little profits का अर्थ होता है it is useless that an ideal king by his still heart is like you know is meeting and a lot यहां पर meet and don't meet का अर्थ होता है a lot करना तो उनको kingly जो duties है सारे के सारे अपने राज्य का खयाल रखना वो उनको काफी जादा dissatisfying लगती है boredom infuse कर रही है bored कर रही है उनको यह सारे कार्य और इसी लिए हम क्या देखते है कि वो express करते है so यहां पर हमें याद रखना है Ulysses में एक twin agenda है एक तो यह poem बताता है discontentment of Ulysses और यहां पर आपको याद रखना है कि यह discontentment of Ulysses is inspired from Dante's Inferno Dante की कविता में Ulysses के बारे में यह बताया गया था कि Ulysses राज्यकारियों में जादा दिल्चिस्पी नहीं रखते थे उन्हें adventure जादा पसंद था यह चीज आपको ध्यान रखनी है इस पर्टिकिलर फर्स टांजा में हमें पता चल जाता है कि Ulysses dissatisfied है discontented है और वो चाहते हैं कि वो दुबारा से sail करें वो चाहते हैं कि वो दुबारा से कोई adventurous task perform करें और यहां पर कुछ difficult words भी देख लेते हैं ideal, idle, idle का अर्थ होता है एक ऐसा व्यक्ति जो कोई कार्य नहीं कर रहा है lazy है, वो कोई काम नहीं कर रहा है हर्थ का अर्थ हो जाता है जैसा आप पिक्चर में यहां पर देख सकते हैं this is the fire side so this is the concrete area in front of a fire place उसके लिए हर्थ खप्रेयो किया जाता है baron शब्द का अर्थ इस particular passage में होता है unproductive, unproductive, baron हो जाता है meet जैसा हम लोगों ने कहा m-e-t-e, इसका अर्थ है to a lot, जब आप a lot कर रहे होते हैं dole का अर्थ हो जाता है to allocate, यह एक verb है savage का अर्थ है uncontrollable, ungovernable जिनको आप govern नहीं कर सकते हैं so इस पहले passage का जो crux है वो हमें याद रखना है कि Ulysses declare कर रहे है कि little point है it is useless, there is little point in staying at home in ethica and therefore he wants to ensure that he is undertaking a journey अब यहाँ पर कुछ हमारी last की जो lines है वो भी अगर हम देखें तो हमें यह और भी जादा clear हो जाएगी यह poem it may be it may be we shall touch the happy isles and see the great Achilles whom we knew thou much is taken, much abides and thou we are not now that strength which in old days moved earth and heaven that which we are we are one equal temper of heroic hearts made weak by time and fate but strong in will to strive, to seek, to find and not to yield यह last line बहुत ही important lines है यह काफी inspiring lines भी है और जैसा हम लोग उन्हें शुरुवात में कहा था कि Ulysses तब लिखी गई थी जब Tennyson की दोस्त की मृत्यू हो गई थी जो बहुत करीबी दोस्त थे उनके उनके college के friend थे जब उनकी मृत्यू हो गई थी तो वो यही बोलना चाह रहे थे कि even though my beloved friend has passed away I need to ensure that I am going on living right so tabi to strive to seek to find and not to yield not to succumb to any sort of grief यहाँ पर कुछ-कुछ चीज़े जो हमें ध्यान में रखनी है कि Last May dramatic monologue के अंतरगात Ulysses अपने mariners से बात कर रहे हैं वो अपने जो सारे के सारे लोग थे जो उनके साथ adventure पे गए थे Trojan War लड़ा था उसके साथ 10 साल के लिए पूरा adventure किया था यह उनसे बात कर रहे हैं यहाँ पर Ulysses और यह Happy Isles Happy Isles का अर्थ होता है Greek mythology में यह बोला जाता है कि मरने के बाद जो बहुत ही जादा लेकिनो famous लोग है जैसे Achilles हो गए जो Iliad में थे Achilles hero है Trojan War के वो मरने के बाद Happy Isles चले जाते हैं और यहाँ पर हमें याद रखना है कि Ulysses बार-बार कह रहे हैं कि we are not having the same strength but still we have that entire intense urge to go and fight so यही चीज हमें ध्यान रखने है कि किस तरह का desire express करते हैं Ulysses in order to ensure कि वो दुबारा से encourage कर रहे हैं अपने mariners को to undertake a journey to undertake a journey जहाँ पर adventure हो because he is not happy in Ithaca so these are all important aspects जो कि हमें Ulysses poem के अंतरकत याद रखनी है जो कि Lord Alfred Tennyson द्वारा लिखी गई है 1833 में और 1842 में यह publish होती है इस particular poem के analysis के द्वारा हम लोगों ने एक series की शुरुआत की है English poems made easy for competitive exams आप comment section में लिख सकते हैं अगर आप कोई भी poem चाहते हैं जो cover करने है जो आपके exam point of view से जरूरी है मुझसे instagram पे भी जुर सकते हैं निर्जा रहेजा के नाम से और in case of any doubts in this particular video या कोई भी English poem या work से related doubt है तो आप असे comment section में डाल सकते हैं झाती है झाती है झाल झाल